तो आज की हमारी इस ऑनलाइन क्लास में सुनील जी और सुरेंद्र जी के साथ हम बातचीत करने जा रहे हैं पिवट टेबल पे। तो आज हम आपको बताएंगे पिवट टेबल की कुछ चीजें जो कि बहुत ज्यादा यूजफुल होती है, और अगली जो हमारी 4-5 क्लासेज होगी वो पिवट टेबल के ऊपर ही होगी। और पिवट टेबल को बड़े आराम से धीरे धीरे पढ़िएगा, क्योंकि पिवट टेबल बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। इसके बारे में हमने आपको लास्ट क्लास में समझाया था। चलिए शुरू करते हैं। तो मैं अपनी Computer स्क्रीन आपको दे रहा हूं, मेरी एक Computer स्क्रीन जो कि आप देख पा रहे हैं। और सबसे पहले data, जैसे मैंने बताया था लास्ट क्लास में कि पिवट को सबसे पहले data को समझिए, क्योंकि data ही मेन होता है। क्योंकि पिवट टेबल जब आप यूज करते हैं तो पिवट टेबल का जो मेन मकसद होता है data एनालिसिस करना। तो data एनालिसिस तभी करेंगे जब आप data को अच्छी तरीके से समझ लेंगे। तो आपके सामने data है जो आप देख पा रहे हैं, मुझे इस data के ऊपर पिवट लगानी है। तो सबसे पहले data को समझा कि data एक सेल्स का data है, मंथली सेल्स का data है। मंथली data आप देख पा रहे हैं यहाँ पे है, और यहाँ नेम है, सिटी है, एमआरपी है और इन प्रोडक्ट की क्वांटिटी है। और मैंने देख लिया कि मेरे data में कोई ब्लैंक रो नहीं है। तो ब्लैंक रो होने पे ऐसा नहीं कि पिवट नहीं लगेगा। अगर ब्लैंक रो है तो आपको जरूरत पड़ेगी data को सिलेक्ट करने की। अब मैं इस पे क्लिक करता हूं और इंसर्ट करता हूं पिवट। लेकिन इससे पहले और देख लीजिएगा कि कोई हेडिंग भी ब्लैंक ना हो, क्योंकि पिवट टेबल हेडिंग के अकॉर्डिंग ही चलता है। अगर हेडिंग ब्लैंक हुआ तो पिवट अप्लाई ही नहीं होगा। बट अगर मान लीजिए पिवट में नया है और आपके पास कुछ समझ में नहीं आ रहा है कैसा पिवट लगाऊं, तो यहाँ रिकमेंडेड पिवट टेबल का एक ऑप्शन आता है, लेकिन ये ऑप्शन आपको 2013 से ही मिलेगा। रिकमेंडेड पिवट टेबल पे क्लिक करेंगे तो आपका data को समझेगा, समझ के पॉसिबिलिटी एक पिवट टेबल आपको दे देगा, कई सारे पिवट टेबल आपको दे देगा। अब इसमें से जो पिवट आपके लिए सुटेबल है उसका इस्तेमाल आप कर सकते हैं। ओके कर दीजिए, पिवट लग जाएगा। नहीं, आपको अपने हिसाब से लगाना है तो यहाँ पिवट टेबल पे क्लिक कीजिए। पिवट टेबल पर क्लिक करके आपको कुछ नहीं करना है फिलहाल, ओके कर दीजिए। एक नई सीट पे, सुनील जी देख रहे हैं ना आप?
एक नई सीट पे आपका यहाँ पे आपका आता है पिवट टेबल का रिपोर्ट एरिया, ये आपके फील्ड्स है।
Yes sir, yes sir.
मैंने आपको बोला था ना सर कि फील्ड ब्लैंक नहीं होना चाहिए, ऐसा इसलिए क्योंकि ये फील्ड के अकॉर्डिंग ही चलता है। ये चार बॉक्सेस है जिसमें इन फील्ड को उठा के रखना है। जैसे जैसे फील्ड को उठा के इस चार बॉक्सेस में रखेंगे आपका पिवट टेबल उसी हिसाब से बनता चला जाएगा। फील्ड क्या है? पहला है फिल्टर, दूसरा कॉलम, रो एंड वैल्यू। तो फिलहाल हम रो एंड वैल्यू को देखते हैं, फिल्टर कॉलम को छोड़ते हैं। देखिए हमने नेम को उठाया और रो में रख दिया। रो में रखने का फायदा हुआ कि एक लिस्ट के तौर पे आ गया। हालांकि इसको कॉलम में रखते थे कॉलम वाइज आता, जो कि थोड़ा सा गड़बड़ होता, तो फिलहाल हम इसको रो में रखते हैं। एक चीज और देखिए, आपके data में पूजा कई बार रिपीटेड है, बट यहाँ पे पूजा सिर्फ वन टाइम आया है। देख रहे हैं सर, पूजा सिर्फ वन टाइम आया है। अब मैं यहाँ पे, अब मुझे यहाँ पे चाहिए प्रोडक्ट वन का टोटल, तो मुझे टोटल करना है, कैलकुलेशन करना है। तो कैलकुलेशन वाले फील्ड को हमेशा वैल्यू में रखते हैं। वैल्यू में रखते ही बाय डिफॉल्ट सम आएगा। यहाँ पे बाय डिफॉल्ट सम नहीं तो काउंट आएगा। सम तब होगा जब आपका data जिस फील्ड को रख रहे हैं उस फील्ड में आपका data नंबर में है। अगर टेक्स्ट में होगा, जैसे मैं नेम को उठाऊं या मान लीजिए मैं सिटी को उठा के रखूं तो काउंट हो जाएगा, क्योंकि वो data काउंट में है। तो यहाँ पे देखिए पूजा आ गया, पूजा की सेल्स आ गए, सम ऑफ सेल्स। अब यहाँ पे दूसरा क्वेश्चन आता है कि अगर सम आया या काउंट आया तो क्या उसको चेंज किया जा सकता है? जी हाँ, इस साइड में जो एक एरो का निशान दिख रहा है उस पर क्लिक कीजिए, आपको यहाँ सबसे लास्ट वाला ऑप्शन दिखेगा वैल्यू फील्ड ऑप्शन, ऊपर से सबसे लास्ट में दिखेगा value field setting. Value field setting पे आएंगे तो यहाँ आपके सामने सम, एवरेज, मिनिमम, मैक्सिमम वगैरह वगैरह यहाँ पे दिख जाएगा। और क्या मैं एक ही फील्ड रख सकता हूँ? नहीं, आप एक से ज्यादा फील्ड रखें। जैसे आपने दो फील्ड जैसे रखोगे कॉलम पे आपका वैल्यू हो जाएगा, मतलब कि जो भी वैल्यू शो होगी वो कॉलम वाइज शो होगी। हालांकि इस कॉलम वाले फील्ड को उठा के आप रो में रखेंगे तो कुछ इस तरह से data हो जाएगा, पूजा प्रोडक्ट 1, प्रोडक्ट 2 की सेल, प्रोडक्ट 3 की सेल, इस तरह से। मतलब कि मान लीजिए कि जितने भी प्रोडक्ट है मैंने सब पे क्लिक कर दिया तो सबका रिपोर्ट यहाँ पे मेरा जनरेट हो गया।
लेकिन इस तरह से आएगा कि मुझे ये तो पिवट फॉर्मेट में, मुझे अनपिवट फॉर्मेट में चाहिए, तो मैं वैल्यू को उठाऊंगा, नेम में रख दूंगा, तो 1 बाय 1 यहाँ आएगा कि पूजा का टोटल यहाँ दिख गया, नीरज का टोटल यहाँ दिख गया, कविता का टोटल यहाँ दिख गया। तो इस वैल्यू फील्ड को उठा के ऊपर नीचे कर सकते हैं। यहां तक समझ में आ गया सुनील जी एंड सुरेंद्र जी? सुरेंद्र जी, मैं आपका नाम बार बार नहीं ले रहा हूं, इसमें बुरा मत मानिएगा कि मैं आपको इग्नोर कर रहा हूं, क्योंकि आपका नाम सेकंड नंबर पे है, सुनील जी दिखते तो सुनील जी निकल जाता है।
नहीं नहीं सर, ऐसी कोई बात नहीं। हाँ जी, कोई बात नहीं सर।
नहीं आया आया सर, समझ में आया सर। ये जो यहाँ पर आपने टोटल किया, जो वैल्यू किया, ये किस प्रोडक्ट का आएगा पहले? सबका सम करके आएगा ये?
ये सब नहीं, इसने इस कॉलम का टोटल दिखाया। इसने क्या किया, जैसे पूजा है ना, तो सबसे पहले इसने पूजा को फिल्टर करेगा, बैकएंड में जो होगा, माने कि बैकएंड में पूजा का फिल्टर करेगा, फिर इन सबों यहाँ पे इन सबों का टोटल, इस कॉलम का टोटल जो होगा ना, टोटल कितना है 1669, यहाँ पे देखिए 1669 दे दिया। ऐसे प्रोडक्ट 2 का टोटल क्या होगा,
नहीं सर, जब वैल्यू किया आपने, नीचे वैल्यू किया था ना, जब वन बाय वन जब पूजा कविता उनका टोटल आया था आईवर्ड में ही।
हाँ हाँ, जैसे इसको बोल रहे हैं आप,
हाँ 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 हाँ,
तो जिस सीक्वेंस में आपका नाम होगा ना उस सीक्वेंस में आएगा। जैसे यहाँ पे देखो नीरज है, पूजा है, है ना, और यहाँ अगर मैं रख दिया तो यहाँ पे प्रोडक्ट 1 का टोटल, प्रोडक्ट 2 का टोटल आया है। इसका जो सीक्वेंस होगा वो आप जो यहाँ रखेंगे ना उसके अकॉर्डिंग होगा। इसको चेंज भी कर सकते हो। जैसे चाहते हैं प्रोडक्ट 9 से पहले प्रोडक्ट 10 आए तो उठा के ऊपर नीचे कर दीजिए,
ठीक है ठीक है
ठीक है ना,
ठीक है सर।
ये सीक्वेंस होता है। लेकिन यहाँ पे जो नेम का सीक्वेंस आ रहा है वो तो आपका data के सीक्वेंस के अकॉर्डिंग है, data में जैसे नेम है उस तरह से है। इसको अल्फाबेटिक सॉर्ट भी कर सकते हैं या फिर highest to lower, lower to highest sort भी कर सकते हैं। वो हम आपको कल की क्लास में समझाएंगे data सॉर्ट कैसे किया जाता है। ओके, अब ये आपके सामने data दिख गया। अब इस data की फॉर्मेटिंग की बात करते हैं। सबसे पहले हेडिंग, क्योंकि हेडिंग रो लेवल आ रहा है, यहाँ पे तो होना चाहिए नेम, तो मैंने यहाँ पे नेम दे दिया, आ गया नेम सर। तो हम हर एक फील्ड को चेंज कर सकते हैं, हम इसको भी चेंज कर सकते हैं, पूरा हेडिंग को चेंज कर सकते हैं, नाम को भी जो नेम है वो भी चेंज कर सकते हैं, ग्रांड टोटल भी चेंज कर सकते हैं। चेंज क्या नहीं कर सकते, जो टोटल है, मतलब जो इस वैल्यू फील्ड में रखा हुआ है, जिसपे मैथमेटिकल कैलकुलेशन हुआ है, उसको हम चेंज नहीं कर पाए। तो यहाँ पे सम ऑफ प्रोडक्ट आ गया, तो मैं यहाँ पे P/1 करके, देखिए P/1 करके एंटर, यहाँ पे आएगा पिवट टेबल है ऑलरेडी फिल्ड, मतलब कि ये ऑलरेडी है, तो ये आपका P/1 नहीं लेगा। देखिए आपको ऐसा ही दिखाना है तो एक स्पेस प्रेस कर दीजिए, हो गया। P2 अब ये भी नहीं लेगा क्योंकि ऑलरेडी है, तो एक स्पेस दे दिया। P3 space दे दिया, P4 space, यहाँ P5 space दे दिया, P6 space दे दिया, P7 space दे दिया, P8 space दे दिया, या फिर हम डायरेक्ट P9 कर देते, इस तरह से भी लिख सकते हैं, और P10 इस तरह से लिख सकते हैं। अब बात आती है इसकी फॉर्मेटिंग की। देखिए जैसे नॉर्मल data की फॉर्मेटिंग आप करते हैं ना, यहाँ से बॉर्डर ले लिया, बोल्ड कर दिया, फॉन्ट चेंज कर दिया, कलर चेंज कर दिया, कलर वलर ले लिया, तो इस तरह की भी फॉर्मेटिंग आप पिवट टेबल में कर सकते हैं। लेकिन उसमें एक प्रॉब्लम है। जैसे मान लीजिए कि मैंने फॉर्मेटिंग कर दिया तो उस समय मेरा data जो था वो 16 तक था, मैं रिफ्रेश किया तो मेरा data बढ़ गया। अब रिफ्रेश क्यों करेंगे? जैसे मान लीजिए data में कोई चेंजिंग होता है तो रिफ्रेश करेंगे तभी पिवट पे अप्लीकेबल होगा। जैसे मान लीजिए कि मैंने प्रोडक्ट 1 का पूजा का यहाँ पे 410 कर दिया, तो अभी भी इसका टोटल 1669 ही है। जब मैं इसको रिफ्रेश करूंगा तो देखिए 2038 हो गया। तो रिफ्रेश करते ही माने कॉलम आगे और पीछे हो जाता है, ऊपर नीचे हो जाता है। तो उस केस में आपका फॉर्मेट ऊपर नीचे नहीं हुआ, क्योंकि फॉर्मेटिंग तो मैनुअल है, वो पिवट का पार्ट थोड़ी है। तो हमें कुछ ऐसा फॉर्मेट अप्लाई करना होगा जो कि पार्ट ऑफ पिवट है। कैसे करेंगे वो? तो उसके लिए हम चले जाएंगे पिवट टेबल डिजाइन पे। डिजाइन पे यहाँ पे पिवट टेबल स्टाइल है, बहुत सारे स्टाइल है। अब आपकी रिक्वायरमेंट पे कौन सा फिट बैठता है या फिर जो आपको अच्छा लगता है वो आप यहां से चूज करें। जैसे कि हमने इसको ले लिया, ओके सर। अब मुझे इसके ऊपर चार्ट भी चाहिए, तो पिवट टेबल में ही यहाँ पे पिवट चार्ट आपको दिखेगा। अब यहां से देखिए कौन सा चार्ट आपके लिए सुटेबल है। मेरा ये चार्ट सुटेबल है, या इस 3D model है, ये भी अच्छा है। लाइन लेना चाहते हो, पाई लेना चाहते हो, डोनट लेना चाहते हो, बार लेना चाहते हो, रेडार, जो भी चार्ट चाहते हो, चार्ट तो बाद में सिखाएंगे आपको, फिलहाल इतना ही रखते हैं।
अब ये चार्ट जो है ये लिंक है हमारे पिवट टेबल से। पिवट टेबल में चेंज होगा तो चार्ट भी अपने आप को चेंज करेगा। अब ये रिपोर्ट बन गई, अब इसको आप पिवट को मूव करके दे सकते हो। अब यहाँ पे एक क्वेश्चन आता है, इसलिए मान लीजिए रिपोर्ट मुझे किसी को भेजना है तो कैसे भेजें? तो अब इसमें एक चीज होती है कि अगर आपको ऐसा लगता है कि थर्ड पर्सन मुझे फिल्टर वगैरह आपने लगा रखा है, फिल्टर में मान लीजिए कि मंथ वाइज फिल्टर देना देखना चाहता है, तो मंथ वाइज सिटी वाइज देखना चाहता है, तो जैसे यहाँ से वो मंथ चेंज करेगा, जैन करेगा, तो यहाँ पे जैन आ जाएगा। या स्लाइसर आपने लगाया जो कि आए क्लास में समझाऊंगा मैं आपको इस तरह से, तब तो आपको पिवट को पिवट टेबल के रूप में ही भेजना होगा। तो जब आपको पिवट टेबल के फॉर्म में ही भेजना है तो ऐसी प्रॉब्लम हो, क्या ऐसी क्वेश्चन भी आ सकती है, क्या हमें data भी भेजना होगा क्या सुनील जी? क्योंकि पिवट टेबल तो मेरा कनेक्टेड है data से, बट ये थ्योरी गलत है। पिवट टेबल जो कनेक्टेड है data से तो वो लिंक नहीं है। जैसे कि हमारा data लिंक होता है ना, जैसे यहाँ पे 20 लिख दिया, यहाँ पे हमने इसको इक्वल प्रेस करके क्लिक करके लिंक कर दिया। अब यहाँ जो भी चेंज होगा एंटर मारते यहाँ चेंज हो जाएगा। तो अगर मैंने इसको डिलीट किया तो ये डिलीट हो जाएगा, बट पिवट टेबल में ये नहीं होता है। पिवट टेबल क्या करता है कि पूरे data को कॉपी करके अपने बैकएंड में सेव कर लेता है। तो मैं अगर सीट 1 को डिलीट भी कर देता हूं तो मेरे पिवट पे कोई इफेक्ट नहीं होगा। और राइट क्लिक कीजिए, मूव एंड कॉपी करके क्रिएट कॉपी कर लीजिए या मूव ही कर लीजिए, एक नया फाइल बना के आराम से आप किसी को भेज सकते हैं। देखिए आराम नया फाइल बन गया। अब मैं यहां से पिवट के हर एक एलिमेंट को यूज कर सकता हूं। क्या यूज नहीं कर सकता? रिफ्रेश। रिफ्रेश करने पे फिर वो data खोजेगा और data उसको नहीं मिलेगा तो फिर एरर शो कर देगा। तो जब तक रिफ्रेश नहीं करते हैं तब तक बिना data के भी पिवट आप आराम से यूज कर सकते हैं। तो सुरेंद्र जी एंड सुनील जी, कंसेप्ट समझ में आ गया?
Yes sir.
yes sir, आ गया।
आ गया सर।
तो अब चलिए पिवट टेबल के डिफरेंट डिफरेंट पार्ट को समझते हैं। हमने पिवट टेबल लगाया। पिवट टेबल लगाने के बाद जैसे कि मान लीजिए मुझे चाहिए month wise, city wise, product one का रिपोर्ट। मंथ वाइज छोड़ देता हूँ, नेम वाइज, सिटी वाइज। तो मैंने नेम को यहां रखा, सिटी को कॉलम में रखा और प्रोडक्ट वन को मैंने यहां पे रखा। तो आपके सामने टोटल आ गया। अब इसमें दो चीजें, इसमें क्या है कि ब्लैंक है, तो जो ब्लैंक है वो जीरो दिखना चाहिए या कुछ और दिखना चाहिए जो मैं चाहूं। तो आप पिवट टेबल पे ही राइट क्लिक करें, पिवट टेबल ऑप्शन पे जाएं और यहां पे शो वैल्यू जीरो कर दें। ठीक है, जीरो दिख गया। अब यहां पे क्वेश्चन आता है कि हमने फील्ड में रखा तो मेरा रिपोर्ट बड़ा अच्छा आ गया, लेकिन क्या हर चीज को मैं कॉलम में रख सकता हूं? ध्यान रखिएगा कि कॉलम में हम उसी फीचर को रखते हैं जिसका काउंट कम है, क्योंकि अगर वर्टिकल में मान लीजिए सिटी अगर 500 सिटी होता तो 500 सिटी यहां जाने में दिक्कत हो जाता ना सर, और 256 ज्यादा लेता भी नहीं। तो ऐसे फील्ड जिसमें नंबर ऑफ आइटम की लिमिटेशन, जैसे मंथ हो गया, सिटी हो गया, क्लाइंट हो गया, वो आपको पता है कि 10-15 या 15, 20, 50 क्लाइंट है, कम क्लाइंट है, तो आप इसको यूज कर सकते हैं। बट प्रॉब्लम ये आता है कि अगर ज्यादा हुआ तो उस केस में आप उस कॉलम पे जो फील्ड रखना चाहते हैं उसको रो का सब हेडिंग बना दे, तो रिपोर्ट कुछ इस तरह से बन जाएगा। इसमें भी आपको देखिए प्लस माइनस वाला system, इसको बोलते हैं कोलैप्स एंड एक्सपेंड। आप पिवट टेबल के एनालाइज में जाएंगे तो यहाँ पे आपको एक्सपेंड, सॉरी कोलैप्स और एक्सपेंड दिखेगा। अभी रिपोर्ट देख लीजिए। अब ये हो गया कि नेम वाइज रिपोर्ट है और मैं इस पर क्लिक करूंगा तो इस सिटी का रिपोर्ट आ जाएगा। ग्रुप अनग्रुप भी उसको बोला जाता है क्या सर, इस तरह से कर सकते हैं। लेकिन जब पिवट टेबल के फॉर्म में भेजेंगे तभी ना। लेकिन कई बार क्या होता है कि हम अपने रिपोर्ट को पिवट टेबल के फॉर्मेट में नहीं, हम अपने रिपोर्ट को पिवट टेबल के फॉर्मेट में नहीं, हम पिवट टेबल में समरी बनाते हैं, उसको कॉपी करते हैं, किसी और सीट पे पेस्ट करते हैं और उस पर और भी बहुत सारे कैलकुलेशन करते हैं, हम भेजते हैं, तो वहां पे दिक्कत हो जाएगा। दिक्कत क्या होगा, सबसे पहला दिक्कत देखिए कि एक ही कॉलम में आपका नेम है और आपका सिटी है। अगर मैंने इसको कॉपी करके किसी अलग जगह पे पेस्ट एज ए वैल्यू कर दिया तो अब आपको पता ही नहीं चलेगा कि कौन नेम है और कौन सिटी है। पता चल रहा है सर?
हेलो,
नहीं सर, इसमें पता नहीं लग रहा बिल्कुल
नहीं सर, नहीं।
तो अगला जो मैं चाहता हूं कि मेरा तीन कॉलम में रिपोर्ट आए, पहला नेम, दूसरा सिटी और तीसरा रेंज।
इसमें पता नहीं लग रहा।
इसको करने का दो तरीका है। पहला तरीका कि राइट क्लिक कीजिए, पिवट टेबल ऑप्शन पे जाइए और डिस्प्ले पे आइए। यहाँ पे दिखेगा क्लासिकल पिवट टेबल लेआउट। ये 2003 के मॉडल में डाल देगा, तो 2003 जैसा पिवट दिखता था। या फिर डिजाइन पे चले जाए, यहाँ रिपोर्ट लेआउट में दो है आपके सामने, शो टेबुलर फॉर्म और शो आउटलाइन फॉर्म, दोनों करेंगे तो कुछ इस तरह से आ जाएगा। अब यहाँ पे देखिए कि सब टोटल आ गया। जब पूजा का खत्म हुआ तो पूजा का टोटल, नीरज खत्म हुआ तो नीरज का टोटल, इस तरह का सब टोटल आ गया। तो कभी इसकी जरूरत पड़ती है, कभी इसकी जरूरत नहीं पड़ती है। तो इस पे मैं राइट क्लिक करूंगा और इस सब टोटल को अनचेक कर दूंगा। हट गया सर। अभी भी प्रॉब्लम है सर कि अगर मैं इसको कॉपी करके ले जाऊं और मैं पेस्ट एज ए वैल्यू करता हूं तो एक छोटी सी प्रॉब्लम होती है। क्या होती है छोटी सी प्रॉब्लम? अब मैं फिल्टर लगाऊंगा क्योंकि बहुत ज्यादा बड़ा data होगा, तो फिल्टर लगाऊंगा तो इंदर का सिर्फ ए आएगा, नीचे का ये नहीं आएगा क्योंकि ब्लैंक है। ये नहीं समझेगा, नॉर्मल data नहीं समझेगा कि हाँ ये इंदर ब्लैंक है तो इंदर का पार्ट है, ये नहीं समझेगा। सो मुझे चाहिए इस तरह से कि रिपीटेड हो, कि पूजा नीचे तक रिपीट में आ जाए, नीरज नीचे तक रिपीट में आ जाए, कविता नीचे तक इस तरह से आ जाए, मोहन इस तरह से नीचे तक। कैसे करेंगे इसके लिए? तो इसके लिए मैं इसको डिलीट कर देता हूँ। पिवट टेबल एनालाइज में ही, डिजाइन में ही, जहां आपने रिपोर्ट लेआउट पे गए थे, तो यहीं पे रिपीट ऑल आइटम लेबल था, रिपीट ऑल आइटम लेबल, इस पे क्लिक कीजिए, देखिए यहां से रिपीट। अब कभी कभी क्या जरूरत पड़ती है कि इन दोनों के बीच में एक ब्लैंक लाइन इंसर्ट करें। जी हाँ, एक ब्लैंक लाइन। तो यहीं पे मैं बोलता हूं, यहाँ पे रो में इंसर्ट ब्लैंक लाइन आ गया sir, insert blank line, clear है?
Yes sir.
में
क्लियर।
तो इस तरह से कर सकते हैं। मुझे वापस सही करना है, मुझे मतलब किसी ने आपको इस तरह के भेजा, मुझे नहीं मुझे नॉर्मल चाहिए, मुझे ब्लैंक लाइन इंसर्ट नहीं करना है तो मूव कर दिया। मुझे रिपीट भी नहीं करना है, do not repeat. मुझे इसमें मर्ज करना है, इसको इस तरह से मर्ज करना है। तो आप नॉर्मल मर्ज करने तो आपको data मर्ज नहीं करने देगा। तो कैसे मर्ज करें? Right click, pivot table option, सबसे पहला ऑप्शन दिख रहा होगा सेंटर। क्या करेंगे? Merge and centre, right sir, ये मर्ज हो जाएगा। इसमें कोई डाउट सर?
नो सर, इसमें तो कोई डाउट नहीं है
पिवट टेबल बनाते समय आप इस तरह से समरी को क्रिएट कर सकते हैं। इस तरह से आप रो को, इस तरह से आप कॉलम को, और इस तरह से आप वैल्यू को यूज कर सकते हैं। और फिल्टर का, जैसे मुझे इस पूरा रिपोर्ट जो है मुझे मंथली देखना है तो मंथ में रख दूंगा, तो मैं यहां से मंथ सेलेक्ट किया जैन, तो जैन का रिपोर्ट आ जाएगा। मैं सेलेक्ट करूंगा फैब, तो पूरा रिपोर्ट हमारा फैब का। अब कोई क्वेश्चन है तो पूछ लीजिए सर।
सर। अगर जो हम इसका फॉर्मेट सेलेक्ट करेंगे और डिजाइन से ही वाला हटेगा या कोई और भी कर सकते हैं, वो रिफ्रेश करने में हटेगा नहीं?
नहीं, यहाँ पे डिजाइन में जाइए और यहाँ से जो मर्जी डिजाइन ले सकते हैं और कभी भी चेंज कर सकते हैं।
ये रिमूव नहीं होएगा रिफ्रेश करने पे?
हाँ, ये चेंज नहीं होगा, ये पार्ट हो गया ना। ठीक है सर।
ठीक है सर।
तो इस पे आप लोग प्रैक्टिस करना शुरू कर दीजिए। data सेट सेम चाहिए आपको या है आपके पास
सर आपने वो तो
data तो है सर।
सर? चलिए सेम data सेट आपको दे देता हूं मैं, ताकि आप प्रैक्टिस कर सकें। मेल कर देता हूं। और याद रखिएगा, पिवट टेबल को हल्के में मत लीजिएगा, क्योंकि पिवट टेबल काफी इंपॉर्टेंट पार्ट है। तो यहाँ पे सुनील नहीं, आर सुरेंद्र, हाँ ये हो गया। सुनील जी आपकी क्या है? बिस्ट और सुनील, हाँ।
और ये है जी ड्राइव के अंदर 2020 में 2020 दे दिया सर। तो प्रैक्टिस कीजिए। और हाँ, जो प्रैक्टिस शीट आप करेंगे वो प्रैक्टिस शीट मुझे जरूर मेल कीजिएगा, ताकि मुझे पता तो लगे कि आप अपनी प्रैक्टिस कहाँ कर रहे हैं। ठीक है सर?
ठीक है सर, ठीक।
और प्रैक्टिस करते समय कोई भी प्रॉब्लम आएगी आप मुझे कॉल कर सकते हैं। कभी अगर कॉल आपका नहीं उठाया तो मुझे आप व्हाट्सएप कर दीजिएगा, मैं व्हाट्सएप रिप्लाई कर दूंगा। अगर कोई एरर आता है, किसी तरह का दिक्कत होता है, तो फटाक से उसकी फोटो खींचिएगा और मुझे व्हाट्सएप कर दीजिएगा, बोले सर क्या एरर आ रहा है, हम आपको देख के सोल्यूशन बता देंगे कि इस तरह से कीजिए तो आपको चेंज हो जाएगा। ठीक है सर?
ठीक है सर, ठीक।
छोटी मोटी चीजों के लिए होगा, कोई बड़ी प्रॉब्लम होगी जो कि फोन पे नहीं समझाया जा सकता है, उसको डायरी में नोट कर लीजिएगा, कल पूछ लीजिएगा।
ठीक है सर।
ठीक है, तो मिलते हैं कल टाइम। लेकिन फिर दोबारा बोल रहा हूं, पिवट टेबल को हल्के में मत लीजिएगा, अच्छे से पढ़ाई कीजिएगा, ठीक है ना। ये पिवट टेबल को बेस लेके ही टैबलू, पावर बीआई जैसे software बने हैं जो पिवट टेबल के बेस पे ही है। ठीक है sir, Okay, bye.
Okay.